Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच सबसे अच्छी कफ सिरप दवाइयों के बारे में। तो हम जानेंगे इनके बेसिक यूज़ के बारे में, जानेंगे उनके dose, side effect and warning and contraindications की डिटेल स्टडी करेंगे और जानेंगे कि पांच सबसे अच्छी कफ सिरप कौन सी है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवाइयाँ यूज़ होती हैं, उनके dose, side effect, warning, contraindications एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर कोर्स ज्वाइन करने के लिए 9016312020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारी सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, उसको ज़रूर से सब्सक्राइब करें और वहाँ पे देखें अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को अच्छे पिक्चर क्वालिटी के साथ हिंदी में एक्सप्लेन की हुई स्टोरी के साथ। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझिए कफ सिरप्स के बारे में। तो कफ सिरप जो है वो ऐसे मेडिकेशन से कि जो स्पेशली जो हमें कफ होता है या फिर जो कफिंग के रिफ्लेक्सेस होते हैं उसके इलाज में यूज़ की जाती है। कफ मतलब कि जो हमें खांसी आती है, तो खांसी दो तरह की होती है, एक सूखी खांसी होती है और एक गीली खांसी होती है, मतलब कि वेट कफ और ड्राई कफ जैसा हम कहते हैं। तो दोनों के इलाज में ये कफ सिरप्स जो है वो यूज़ की जाती है। और ये जो है वो ड्राई कफ, वेट कफ, फिर जो म्यूकस होता है कि यहाँ पे आप देखो कि आपकी ये ब्रोंकियल ट्यूब है और इसके अंदर ये जो सफ़ेद कलर का ये जो आप देख रहे हैं वो है म्यूकस। और जैसे ये म्यूकस जितना ही बढ़ता जाता है तो आपको काफ़ी अनकंफर्टेबल फील होता है। और जो म्यूकस कहा जाता है कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में आपके श्वसन तंत्र के अंदर आपके फेफड़ों में फंस जाता है तो काफ़ी दिक्कत आती है, जैसे ब्रीथिंग में प्रॉब्लम होता है, साथों साथ बहुत सारे रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होते हैं। तो उसको ठीक करने के लिए कफ सिरप भी काफ़ी यूज़फुल एंड इफेक्टिव साबित होती है। तो कौन सी मेन मेडिकेशंस होती है ये कफ सिरप्स के अंदर? तो उनके अंदर एम्ब्रोक्सोल रहता है, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड करके दवाई रहती है, फिर ब्रोमहेक्सिन रहता है, कोडिन रहता है, डेक्स्ट्रोमिथोरफान, गुएफेंसिन, फिनाइलेफ्रिन, स्यूडोएफेड्रिन, साल्ब्यूटामोल और क्लोरफेनिरामाइन मैलेट जैसे इंग्रेडिएंट्स जो है वो इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो पांच बेस्ट कफ सिरप कौन से हैं? तो टॉप पे रहेगा बेनाड्रिल कफ सिरप, फिर सेकंड है चेस्टॉन कफ सिरप करके आता है, तीसरा जो है वो कॉप्सिल कफ सिरप, फिर Ascoril cough syrup and Corex syrup. तो ये पांच सबसे बेस्ट कफ सिरप की कैटेगरी में जो है वो इंक्लूड होती है।
और अब जानते हैं कि की हर्ब्स इन कफ सिरप के हर्बल कफ सिरप के अंदर कौन से इंग्रेडिएंट्स होते हैं, जैसे कि उनके अंदर हनी मतलब कि शहद रहता है, वसा का रहता है, मेंथॉल, तुलसी, जिंजर एंड यूकेलिप्टस जैसे इंग्रेडिएंट रहते हैं। तो टॉप हर्बल के हम ऑप्शंस देखें तो उसके अंदर हिमालय जो कंपनी है वो एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन बनाती है जिसको यहाँ पे लिखा है कि वसा का सिरप, कि जिसके अंदर लिखा है कि वेस्ट रेस्पिरेटरी वेलनेस के लिए ये बनाते हैं। फिर डाबर का हनी टेस्ट करके भी जो फार्मूलेशन है वो भी काफ़ी फेमस है और वो आपको हर्बल तरीके से जो हर्बल मेडिकेशंस होते हैं उनको यूज़ करके आपके कफ को जो है वो ठीक करता है। और जो सिप्ला है वो कॉप्सिल का नेचुरल करके भी बनाती है कि जिसके अंदर भी उन्होंने नेचुरल हर्बल इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। और चौथा अडूसोल करके भी एक आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी की जिसके अंदर मेन की इंग्रेडिएंट रहता है तुलसी। तो डिटेल में समझते हैं बेनाड्रिल से। बेनाड्रिल के इंग्रेडिएंट्स की हम बात करें तो पाँच एम एल के अंदर एमोनियम क्लोराइड रहता है one thirty eight M G जितना, फिर डाइफिनहाइड्रामाइन रहता है fourteen point zero eight M G जितना और इथेनॉल है point zero twenty six M L जितना और सोडियम साइट्रेट रहता है fifty seven point zero three और ये सभी कंटेंट रहता है पर फाइव एम एल के। अगर आप पाँच एम एल जितना सिरप लेते हैं तो इतनी क्वांटिटी में इंग्रेडिएंट्स जो है वो आप जो है वो लेते हैं। और उसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो वो है Johnson and Johnson private limited और ये मेडिकेशन का डोज रहता है पाँच एम एल दिन में दो बार जो है वो पेशेंट लेता है। और ख़ासकर ये फार्मूला यहाँ पे देखो लिखा है कि बेनाड्रिल के दो वर्जन आते हैं, एक ड्राई कफ की भी फार्मूला आती है और एक वेट कफ के लिए भी आता है। जो ड्राई कफ होता है उसके लिए अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फान एक की इंग्रेडिएंट होता है, जबकि जो नॉर्मल कफ सिरप है वेट कफ के लिए तो उसके अंदर जो हम अभी यहाँ पे देख रहे हैं ये इंग्रेडिएंट्स रहते हैं कि एमोनियम क्लोराइड रहेगा, डाइफिनहाइड्रामिन रहेगा, इथेनॉल, सोडियम साइट्रेट वगैरह वेट कफ सिरप के लिए रहेंगे। सेकंड जो है वो चेस्टॉन कफ सिरप है कि जिसके अंदर ब्रोमहेक्सिन फोर एम एल जितना है पाँच एम एल के अंदर, क्लोरफिनारामाइन रहता है, गुएफेंसिन रहता है और ये मेनली एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे जो है वो काम करता है और जो म्यूकस जो होता है जमा हुआ आपके फेफड़ों के अंदर, आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर, तो उसको बाहर निकालने में हेल्प करता है। और ये प्रिपरेशन जो है वो सिप्ला लिमिटेड बनाता है और इसका भी डोज है five M L two times a day. तो ये स्पेशली जो वेट कफ होता है, मतलब कि जो गीली खांसी कहा जाता है कि ऐसी खांसी कि जिसके अंदर आपको बलगम भी आता है, म्यूकस आता है, तो उसके लिए ये कफ सिरप यूज़ की जाती है।
उसका सेकंड वर्जन है चेस्टॉन सी एस की, जिसके अंदर क्लोरफिनारामाइन और डेक्स्ट्रोमिथोर्फान है, कि जो स्पेशली ड्राई कफ के लिए फॉर्मुलेशन बनाती है कंपनी। तो यहाँ पे आपको खास ध्यान ये रखना है कि बॉटल के ऊपर भी लिखा हुआ होता है, खासकर कि इंग्रेडिएंट्स लिखे हुए थे उस पर से आपको पता चलता है कि अगर डेक्स्ट्रोमिथोर्फान उसके अंदर है, क्लोरफिनारामाइन भी है, तो आप ये समझ लो कि ये स्पेशली ड्राई कफ के लिए यूज़ की जाती है। ऐसी खांसी की जिसके अंदर म्यूकस नहीं आता, सिर्फ और सिर्फ आपको खांसी आती है और इतनी ज़्यादा खांसी आती है कि आपके डेली रूटीन एक्टिविटीज़ पे असर पड़ता है। तो जो डेक्स्ट्रोमिथोर्फान उसके अंदर है वो एंटीटसिव के तौर पे काम करता है कि जो खांसी आती है तो उसको रोकता है और इस तरह से वो आपको ड्राई कफ के जो सिम्टम्स होते हैं उसमें से रिलीफ देता है। और ये भी सिप्ला लिमिटेड ही मैन्युफैक्चर करता है कि जिसका डोज रहता है पाँच एम एल दिन में दो बार। तीसरा जो है वो कॉप्सिल कफ सिरप है कि जिसके अंदर डाइफिनहाइड्रामाइन रहेगा, एमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट और इसके मैन्युफैक्चर है सिप्ला लिमिटेड। और ये पेशेंट पाँच एम एल जितना लेता है दिन में दो बार। और ये आप जो कॉमन कोल्ड और कफ की जो कंडीशन होती है और स्पेशली जो वेट कफ जो होता है इसके अंदर ये मेडिकेशन जो है वो काफ़ी यूज़फुल एंड इफ़ेक्टिव साबित होती है। चौथा जो ऑप्शन है वो है एस्कोरिल एल एस कफ सिरप। तो ये वेट कफ के लिए कि जो एक्सेसिव म्यूकस समझो कि आपके लंग्स के अंदर, आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर जमा हुआ है, तो उसके अंदर इंग्रेडिएंट्स रहते हैं, एम्ब्रोक्सोल रहता है, लीवोसाल्ब्यूटामोल रहता है और गुएफेंसिन। तो अगर आप पाँच एम एल लेते हैं तो उसके अंदर इतना कंटेंट रहता है ये सभी मेडिकेशंस का, और ये स्पेशली आपको वेट कफ में से राहत देता है। और इसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल इसके मैन्युफैक्चर है और ये मेडिकेशन भी पाँच एम एल ली जाती है दिन में दो बार। वीडियो के बीच में आपको बता दूं कि हमारी सेकंड चैनल जो हमने बनाई है उसको सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें और वहाँ पे देखिए अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ हिंदी में एक्सप्लेन की हुई स्टोरी के साथ। फिर एस्कोरिल का एक दूसरा फॉर्मुलेशन है डी प्लस करके कि जो specially dry cough and excessive coughing के लिए है कि ऐसा कफिंग, ऐसी खांसी कि जिसके अंदर ना ही कोई म्यूकस है ना ही कोई फ्लैम है, मतलब कि बलगम नहीं है, जस्ट जस्ट आपको सिर्फ सूखी खांसी आती है तो उसके अंदर फिनाइलेफ्रिन रहेगा, क्लोरफिनारामाइन मेलेट रहेगा एंड डेक्स्ट्रोमिथोर्फान रहती है। और इसके भी मैन्युफैक्चर है ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल और पाँच एम एल दिन में दो बार ली जाती है। पांचवा ऑप्शन है कोरेक्स का। तो कोरेक्स का डी एक्स करके जो फॉर्मुलेशन है वो ड्राई कफ के लिए है, तो उसके अंदर क्लोरफिनारामाइन, डेक्स्ट्रोमिथोर्फान रहता है और इसके मैन्युफैक्चर है वो फाइजर लिमिटेड और ये भी पाँच एम एल दिन में दो बार के तौर पे ली जाती है।
फिर कोरेक्स ही एक दूसरा फॉर्मुलेशन बनाता है कि जो वेट कफ के लिए है, तो उसके अंदर इंग्रेडिएंट रहता है एम्ब्रोक्सोल रहता है, लिवोसाल्ब्यूटामॉल और गुएफेंसिन। तो यहाँ पे आप देखो कि वेट कफ के लिए ऐसे मेडिकेशंस चाहिए कि जो एक्सपेक्टोरेंट हो, ब्रोंकोडायलेटर हो और म्यूकोलाइटिक हो। तो ये कॉम्बिनेशन यहाँ पे आपको ये कोरेक्स एलएस के अंदर जो है वो मिल जाता है और इसके मैन्युफैक्चर है फाइज़र लिमिटेड। और ये मेडिकेशन आप पाँच एम एल दिन में दो बार जो है वो यूज़ करते हैं। तो जब भी कफ सिरप परचेस की जाती है तो ये खास ध्यान रखना चाहिए कि आपको कौन से टाइप की खांसी है, आपको वेट कफ है या ड्राई कफ, तो उसी के हिसाब से मेडिकेशन लेनी चाहिए। अब ये दवाइयाँ कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है, जैसे कि आप ये मेडिकेशन लंबे समय तक लेते हैं तो आपको कन्फ्यूज़न जैसा फील हो सकता है, स्किन सोर्स बन सकते हैं, मतलब कि स्किन के ऊपर आपको रैशेस बन सकते हैं, एक्सेसिव सलाइवेशन मतलब कि आपके माउथ के अंदर जो है वो सलाइवा जो है वो बढ़ सकती है, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं। फिर फटीग मतलब कि आप थकान कमजोरी जैसा महसूस करते हैं। फिर कई बार कुछ लोगों को दस्त हो जाते हैं, नोजिया वॉमिटिंग जैसा फील करते हैं, पेट में दर्द जैसा या फिर एसिड रिफ्लक्स या फिर एसिडिटी जैसा भी कुछ लोग फील करते हैं। आपके हार्ट बीट्स इरेगुलर हो सकते हैं। फिर कई बार कफ सिरप लंबे समय तक लेने से आप नंबनेस जैसा फील कर सकते हैं, मतलब कि आपको कुछ सेंसेशन नहीं हो रहे ऐसा फील करना। फिर टिंगलिंग जैसा होना, आपको पेन होना, वीकनेस जैसा फील होना आपके हाथ और पैरों में, जैसे कि हाथ और पैरों में कोई जान नहीं है, वहाँ के टिंगलिंग जैसा होना, वहाँ पे कंपन होना जैसे साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप होते हैं। और कुछ लोगों को इसके कारण सीवियर हेडेक भी हो जाता है। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप करती है ये कफ सिरप दवाइयाँ। तो ऐसे ही सीखे मेडिसिन कोर्स में दवाइयों के बारे में, उनके dose, side effect, warning, contraindications को सीखे एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर nine zero one six three one two zero two zero number पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो मेडिसिन कोर्स के लिए डाउनलोड करें हमारी ऐप या फिर हमें व्हाट्सएप करें और nine zero one six three one two zero two zero पे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। हॉलीवुड टू हिंदी एक्सटेंड हमारा सेकंड चैनल है। Good luck and all the best.